इस प्रोग्राम इस स्पॉंसर्ट बाइ सुमेरू इंफ्रस्ट्रॉक्चर्टर्ज मुझफर नगर पुलिस और बदमाशक बीच हुई मुट्भिड में 25,000 काइनामी बदमाश घायल हो गया गورतलब है कि बेगराजपोर छोकी पर चेकिंग के दोराँ बाइक सवर दो संदिकदों को पुलिस ने रूकने कायी शारब किया लेकिन बाइक सवर बदमाश पुलिस पर फायरिंग कर भागने लगा फरार बदमाश की ग्रिफतारी के लिए पुलिस ने घंडो तक जंगल में कॉम्बिंग की लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ गाहल बदमाश अर्शत के पास से पुलिस ने एक अवैद तमंचा, कार्टूस और एक संदिग्द मोटर साइकल बरामत की है आज ये डेली की तरह रूटीन चेकिंग चल लाई थी हैं वेकराजपूर चौकी के पास इधर से खतौली की तरफ से चेकिंग के दोरा मोटर साइकल पर दो लोग आते वे नजर आए जब रोकने का प्रियाश किया गया तो इनके दोरा मोटर साइकल नहीं रोकी गई और यह जो आपके वेगराजपूर इंडिस्टिल इरिया है साइट लिंक की रोड है इस पर उनके दोर पह प्रियास किया गया तो आगे पेड़ पढ़े हुए थे जिस से मोटर साइकल स्कृत हो गए और फिसल गई जो बदमा और दूसरा बदमास भाग गया जो बदमास था उसकी पहचान अर्शत के रूप में हुई है जो की एक शातिल लुटेरा और डकैत है इसके उपर लगवग 18-20 के लगवग मुकदमे हैं और सभी लूट डकैती के मुकदमे जातर इसमें गैंगस ट्रैक्ट भी इस पर लगा है ये 25 रुपए का इनामी था और हमारी हाँ की दो लूट थाना फुगाना और थाना खतौली इन दो लूटों में वंटेट था इसके पास से जो हतियार है जिससे इसके दोरा फायर किया तमंचा वो है कार्तूस खाली और भारे दोनों कार्तूस वरामद है जो फरार बदमास से उसकी पहचान बताया गया जो इसने बताया सलीम के रूप में हुई है यह इसके इसके साथ का लुटे रहा है और यह भी वांटिड है मुझा अगर से अक्षा ठाकुर की रिपॉर्ट